गुटखा गुटखा गुटखा। साथियों, जितने भी मेरे मित्र गुटखा खाते हैं, पान खाते हैं, जर्दा खाते हैं, उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, खास करके उनके लिए जो ये सब नशा करते हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और सु, सुनिएगा पूरी बात कि मैं आज क्या कह रहा हूँ। आज कोई बकवास नहीं है, एक सच्चाई है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। और हो सके तो आप इसको अंदर तक जाने दीजिएगा, क्योंकि समझेंगे तभी जाके आप मतलब कुछ कर पाएंगे। देखिए, मैं ये नहीं बताऊंगा कि आप गुटखा खाइए या ना खाइए, लेकिन मैं आपसे इतना रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप ना, ना खाइएगा, मत खाइएगा, मत खाना यार, ज़िंदगी बर्बाद हो जाती है। बस पाँच मिनट की खुशी के लिए इंसान, जैसे होता है ना कि इंसान को सेक्स की नशा होती है, वो आ, एक चढ़ता है दिमाग पे, कीड़ा काटता है कि हाँ यार नहीं ये करना चाहिए, ठीक वैसे ही इस गुटखे के बारे में भी कुछ ऐसा ही है, ठीक है। तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ ये सब मत खाना यार। अगर आप बड़ा भाई समझते हो मुझे या छोटा भाई समझते हो, मत खाना यार। इस लॉकडाउन के समय में यदि आपने गुटखा नहीं छोड़ा तो सच में आप कभी नहीं छोड़ पाएंगे यार, कभी नहीं छोड़ पाएंगे। मैंने एक वीडियो बनाया था कल, उस पर बड़े लोग डिसलाइक भी किए हैं और लाइक भी किए हैं। मेरी बात उनको बुरी भी लगी है और अच्छी भी लगी है, लेकिन लाइक के अंक ज़्यादा हैं, इसलिए मैं आपसे, मुझे लगा कि नहीं यार फिर भाइयों को बताना चाहिए और कुछ नई जानकारी उनको देनी चाहिए। तो देखिए, जहाँ तक मेरा मानना है कि गुटखा खाना अच्छी बात नहीं है, उससे दांत ख़राब होते हैं। अभी देखिए, अभी दांत जो आपका है, अभी मज़ा नहीं, अभी मज़ा आ रहा है, अभी आपको लग नहीं रहा है कि हाँ यार मेरे दांत से कुछ प्रॉब्लम है या हो सकता है, लेकिन ज़रा दो मिनट के लिए ना अपनी आंखें बंद करके सोचिए, आज से बीस वर्ष के बाद, करीब करीब बीस वर्ष के बाद जब आप बूढ़े हो जाएंगे, जब आप चल नहीं सकेंगे, अगर पाँच किलो का वज़न होगा तो वो उसको उठाने में आपको बड़ी दिक्कत होगी। ऐसा फील कीजिए, उस समय यदि आपके सामने कुछ चबाने वाला काम आ जाए, खाने वाला कोई काम आ जाए, कुछ ऐसा जिससे दांत से ही हो सकता है, आप मन अंदर से करेगा कि नहीं यार मुझे खाना चाहिए, लेकिन दांत आपका साथ नहीं देगा। वो कहेगा कि आप अपनी ज़िंदगी में, अपने ज़माने में बड़े मज़े किए हैं, आज सज़ा तो आपको भुगतना ही पड़ेगा। इसलिए वैसा दिन ना आए हम सबके साथ, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ यदि आप गुटखा खाते हैं तो मत खाइएगा यार। सुपारी जो होती है या फिर मतलब कुछ भी होता है जो अज्जड़ चीज़ होता है, जो दांतों पे जोर लगता है, जिससे कि दांत कमज़ोर हो जाते हैं, उसके मसूड़े सूज जाते हैं, ये सब बहुत बेकार चीज़ें होती है मेरे हिसाब से। इसको आप मत खाइएगा मेरे मित्र, मत खाइएगा।
क्योंकि ये जीवन में सिर्फ दो ही बार मिलता है, आपको भी पता है, दो ही बार मिलता है। तीसरी बार यदि चाहिए तो आपको पैसे लगेंगे, पैसे लगेगा तभी आपको तीसरी बार ये दांत मिल सकता है। तो ज़्यादा बकवास ना करते हुए मैं छोटी सी इन्फॉर्मेशन था, मैंने सोचा कि यार रिक्वेस्ट करूं मेरे भाई, क्या पता इस वीडियो को देखने के बाद कितने लोग ऐसे होंगे जो सच में अपना मन बदल लेंगे और नहीं खाएंगे। तो आप लोग मत खाइएगा, बस यही इन्फॉर्मेशन था, मैं यही कहना चाहता था। अगर बात अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा, नहीं अच्छी लगी है तो डिसलाइक कर दीजिएगा, क्योंकि अपना काम है बताना, अब अच्छा लगे ना लगे वो तो आपकी मर्ज़ी है। चलिए आज के लिए बस इतना ही। अगर सच में आप छोड़ना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपने छोड़ा या नहीं छोड़ा। Thank you.